हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने YouTube channel login study पर। तो यहाँ पर दोस्तों हम बात करने वाले हैं राजस्थान के जो नए मुख्यमंत्री, अब तक आप सभी ने सुन लिया होगा, bhajanlal sharma जी जो राजस्थान के नए मुख्यमंत्री बने हैं। काफ़ी दिनों से मतलब जो इंतज़ार था वो दोस्तों आज जाकर पूरा हुआ है। और ये जो नया नए दोस्तों चौंकाने वाले नाम है वो देखो हम सुन रहे हैं अभी दोस्तों। कल के कल मतलब हमने देखा जो मोहनलाल यादव जो कि दोस्तों मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री बने, उसके बाद दोस्तों ये संभावना जताई जा रही थी कि राजस्थान में भी कुछ नया नाम यहाँ पर सुनने को मिलेगा और दोस्तों वही हुआ। यहाँ पे राजस्थान के नए मुख्यमंत्री bhajanlal sharma, इनके बारे में दोस्तों आज का ये जो सेशन है इसमें हम बात करने वाले हैं कौन है भजनलाल जी, जिनके जिनको दोस्तों राजस्थान के नए मुख्यमंत्री बनाए गए हैं। इसके अलावा साथ में दो नए उप मुख्यमंत्री दोस्तों, जैसे कि एक तो है प्रेमचंद बैरवा डिप्टी सीएम है, इसके अलावा एक दिया कुमारी जिन्हें क्या है डिप्टी सीएम बनाया गया है। और भी दोस्तों कहीं कंप्लीट जानकारी के लिए इस वीडियो को लास्ट तक आप सभी को जरूर देखना है। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर बात करें जो भजनलाल जी bhajanlal sharma है, उनको मुख्यमंत्री बनने पर बहुत बहुत शुभकामनाएं अपने पूरे Login Study के यूट्यूब चैनल की तरफ से। इसके अलावा दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पे तो सबसे पहले तो देखो जो ये bhajanlal sharma है ये राजस्थान के मतलब जयपुर के सांगानेर क्षेत्र से। तो अब आपको पाँच साल तक क्या है इन्हीं के बारे में दोस्तों ध्यान रख मतलब पढ़ना है। bhajanlal sharma इन्हीं का जो चेहरा है वो अपने सामने आता रहेगा। तो सांगानेर जो क्षेत्र है यहाँ से क्या है ये विधायक थे और पहली बार क्या है ये दोस्तों विधायक बने हैं और पहली बार में देखो विधायक बनने पर क्या है मुख्यमंत्री ने बना दिया गया। ए, कहा जा रहा था कि मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे बनेगी। इसके अलावा दोस्तों कई सारे नाम है ना वो मतलब आ रहे थे, लेकिन ए, देखो इसके अलावा अगर हम बात करें दोस्तों जो राजस्थान के दो नए उप मुख्यमंत्री बने हैं उनमें एक है दिया कुमारी। दिया कुमारी की बात करें देखो आपको विधानसभा क्षेत्र ध्यान रखना है सांगानेर से, तो कौन है अपने जो नए मुख्यमंत्री है सांगानेर से है। इसके अलावा दिया कुमारी की बात करें दोस्तों ये जयपुर के विद्याधर नगर, जो विद्याधर नगर है दोस्तों ये भी कहाँ पर है जयपुर में है। दिया कुमारी जो नए क्या है डिप्टी सीएम है। इसके अलावा एक है दोस्तों प्रेमचंद बैरवा, इनके बारे में तो आपने ए, मतलब जब वोटिंग की जो काउंटिंग हुई थी दोस्तों उस समय सबसे पहले इन्हीं का नाम हमने सुना था, प्रेमचंद बैरवा, जो कि क्या है बीजेपी के विधायक बने थे दोस्तों। तो ये दूदू क्षेत्र से है, दूदू जो जिला बना था राजस्थान का सबसे छोटा जिला। तो ये क्या है दोस्तों ये तीन नाम है, तीन नाम आप सभी को ध्यान रखना है और वैसे सभी को पता रहेगा। इसके अलावा अगर हम बात करें तो वासुदेव देवनानी के बारे में भी थोड़ा ध्यान रखना। वासुदेव देवनानी जी है, इन्हें क्या है इनको विधानसभा का स्पीकर बनाया गया है, ठीक है, विधानसभा का स्पीकर बनाया गया। तो दोस्तों देखो यहाँ पर बात करें जो bhajanlal sharma है राजस्थान के मुख्यमंत्री, ये पहले चार बार क्या है बीजेपी के सचिव थे, है ना, और भरतपुर से ये मतलब मूलतः भरतपुर के है, भरतपुर के निवासी है दोस्तों।
बाकी अगर हम बात करें तो कांग्रेस के जो प्रत्याशी है पुष्पेंद्र भारद्वाज, इनको मतलब काफ़ी वोटों से दोस्तों लगभग अड़तालीस हज़ार वोटों से क्या है हराकर ये दोस्तों विधायक बने थे। बाकी देखो इनके बारे में और भी डिटेल में हम बात करेंगे। तो I hope दोस्तों ये छोटी सी जानकारी आप सभी को इस वीडियो में बहुत अच्छी लगी होगी, तो कमेंट करके बताना। बाकी मिलते हैं दोस्तों अपने दूसरे वीडियो में, देखते हैं पाँच साल तक का जो इनका सफ़र है वो कैसा क्या रहता है, ठीक है। तो थैंक यू सो मच, मिलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्लास में। तो ओके, थैंक यू.